पैसों का महत्व। एक लड़का था जो अपने माता पिता के साथ एक गांव में रहता था। वो लड़का पढ़ने लिखने में तेज था। उसके दोस्तों की सोच थी कि यदि वे पढ़ लिख कर कोई नौकरी प्राप्त कर ले तो उनका जीवन सुखमय हो जाएगा। इस दुनिया का कोई भी सुख वो अपनी धन दौलत से खरीद सकते हैं। लेकिन वो लड़का अक्सर उनकी बातों से सहमत नहीं होता था, जिसके कारण उसके मन में अनेक विचार आते रहते थे। एक दिन की बात है, इसी बात का जिक्र उसने अपने पिताजी से किया। कहा कि पिताजी, अगर हमारे पास ढेर सारा धन हो जाए तो क्या हम दुनिया के सबसे खुश नसीब इंसान हो सकते हैं? ये बात सुनकर उस लड़के के पिताजी ने कहा, ठीक है, शाम को जब मैं अपने काम से वापस लौट कर आऊँगा तो इसके बारे में हम बात करते हैं। शाम को उस लड़के के पिताजी अपने बगीचे के लिए आम का एक नन्हा सा पौधा लाए और फिर अपने बेटे के साथ अपने बगीचे में उसे लगाने जाते हैं। अपने बेटे के साथ मिलकर उस आम के पौधे को जमीन में लगा देते हैं। इसके बाद उस लड़के के पिताजी कहते हैं कि देखो बेटा, तुमने आज सुबह पूछा था कि क्या धन से ही सारे सुख प्राप्त किए जा सकते हैं। इस आम के पेड़ को देखो और सोचो कि क्या हमने इसे बेकार में ही लगा दिया है, क्योंकि इस पौधे को पेड़ बनने में काफी समय लगेगा और फिर इस पर फल आने में भी वक्त लगेगा और हो सकता है कि इसके फल हमें खाने को मिले या ना मिले। इससे हम सभी यही सोचते हैं कि यह समय की बर्बादी है। ठीक है, तुम जरा सोचो, अगर सब लोग यही सोचने लगे कि भला हम पेड़ क्यों लगाए, अगर हमें फल खाना ही है तो हम पैसों से बाजार से फल खरीद कर खा सकते हैं, जो कि बिना समय गवाए तुरंत मिल जाता है। सोचो, जब सबकी यही सोच होगी कि धन से सब कुछ खरीदा जा सकता है, तो ऐसे में कोई भी इन पेड़ों को नहीं लगाएगा। एक दिन ऐसा भी आएगा कि इस धरती पर सबके पास खूब धन दौलत तो होगी, लेकिन जब फल देने वाले पेड़ पौधे नहीं होंगे तो सोचो भला इन पैसों का क्या मोल, जब इनसे खाने के लिए भोजन और फल आदि न मिले। सबसे पहले हम सभी को अपनी सोच बदलनी चाहिए, तभी इन पैसों की कीमत हो सकती है। अपने पिता की यह बातें सुनकर उस लड़के को सब समझ में आ गया। हम सब यही सोचते हैं कि चलो अगर ढेर सारा धन कमा भी ले तो धन का कोई मोल नहीं होगा, जब तक इस धन की कोई कीमत ही न हो। शिक्षा। दोस्तों, इस कहानी से हमें यही शिक्षा मिलती है कि इस संसार में प्रकृति का एक संतुलन है। हर चीज में प्रकृति अपना संतुलन बनाकर चलती है, जैसे रात के बाद दिन, गर्मी के बाद ठंडी, धूप छांव, पेड़ पौधे, नदियां तालाब, जीव जंतु, नदियां पहाड़, हर चीज में एक संतुलन है।
लेकिन इंसान आज के समय में सिर्फ पैसे के मोल पर वो हर चीज़ पाना चाहता है, चाहे वो मनमाने तरीके से ही क्यों न हो। दोस्तों सोचो, इस धरती के इंसान यही सोचने लगे तो कोई भी किसान खेतों में अन्न नहीं पैदा करना चाहेगा, सब बस पैसे कमाने के पीछे ही लग जाए तो ये दुनिया पूरी तरह नोटों से भर जाएगी, लेकिन अन्न के अभाव में ये नोट रद्दी कागज के समान ही होंगे। इसलिए इंसान की जरूरत ये कागज के नोट या धन नहीं, इंसान की जरूरत तो सिर्फ रोटी, कपड़ा और मकान है। जो इंसान अपनी इन मूलभूत जरूरतों को पूरा कर लेता है, वही इंसान आज के समय में सबसे ज्यादा खुश होता है। अक्सर यह कहा जाता भी है, हम पैसों से सुख सुविधा तो खरीद सकते हैं, लेकिन इन पैसों से मन की शांति कभी नहीं खरीद सकते। सोचिए, जब प्राचीन काल में धन नहीं था तो क्या लोग सुखी नहीं थे? आपको ये कहानी पसंद आई हो तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और comment जरूर करें। धन्यवाद।